Hello everyone and welcome back to my channel. तो जो ये वीडियो है ना, ये वेडनेसडे का वीडियो है और मैं उठ गई थी वही 5:30 टू 6 के बीच में, क्योंकि अनुषा के लिए मुझे टिफ़िन भी बनाना रहता है। लेकिन थोड़ा सा चेंज हो गया क्योंकि अनुषा का वो हेडक हो रहा था तो वो आज स्कूल नहीं गई। मैं मैं ही बोली थोड़ा सा रेस्ट कर लो, क्योंकि ये अजीब सा वेदर हुआ है ना, तो इसमें बच्चे लोगों का थोड़ा सा तबीयत इधर उधर हो ही रहा है। तो मैं वही बोली कि आज आज रेस्ट कर लो, कल से चले जाना स्कूल। तो सोच रही हूँ कि कुछ स्पेशल ब्रेकफास्ट उसके लिए बनाऊँ, तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ नूडल्स, क्योंकि हम लोग को तो नूडल्स ठीक ही लगता है, लेकिन बच्चे लोगों को काफ़ी पसंद आता है। तो वही मैं सोची थोड़ा सा अच्छे से वेजिटेबल्स इसमें डालकर अच्छे से नूडल्स बनाती हूँ तो उसको भी अच्छा लगेगा, क्योंकि ऐसे तो छोटे बच्चे लेते नहीं है ना, कभी-कभी हो जाए तो हम लोग को भी उसको स्पेशल बना देना चाहिए, तो उन लोगों को भी अच्छा लगता है। और बताइए आप लोगों को ये बारिश का मौसम कैसा लगता है? मुझे तो उतना अच्छा नहीं लगता। हाँ, मुझे ये समझ में आता है कि बारिश कितना ज़्यादा ज़रूरी है। अभी रिसेंटली पानी की कितनी कमी हो गई थी, वो प्रैक्टिकली आप सोचे तो हाँ बहुत ज़रूरी है, लेकिन ऐसे सोचो ना तो बहुत अजीब सा वेदर है ये। मुझे रेनी डे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है, क्योंकि पहली बात तो कपड़े नहीं सूखते, अजीब सा ही फील होता रहता है, ग्लूमी ग्लूमी वेदर रहता है, ब्राइटनेस कम रहती है। आ, मतलब दिन में भी अभी भी मैं किचन में पूरा दोनों लाइट ऑन करके फिर मैं खाना बना रही हूँ, तो मुझे पर्सनली ना उतना अच्छा नहीं लगता। थोड़ा सा लाइट आना चाहिए, थोड़ा सा सनलाइट आना चाहिए, और इस टाइम पे तो सनलाइट तो दिखाई नहीं देता, बारिश नहीं तो क्लाउडी ऐसे ही वेदर जा रहा हो रहा है इधर। तो इधर ना मैं नूडल्स बनाना स्टार्ट कर दी हूँ। अनुषा अभी सो ही रही है, मैं ही इसको सुबह बोली कि स्कूल नहीं जा रही हूँ तो थोड़ा देर और सो जाओ, हो सकता है हेडेक ख़त्म हो जाएगा। कभी होता है ना नींद अच्छे से नहीं हुई है, नहीं तो कुछ और, तो इसीलिए मैं बोली कि सो जाओ, अच्छा लगेगा। और मैं ना अभी तक इसको पर्सनली हेडेक का जैसे डोलो हुआ, पैरासीटामोल हुआ, ये सब दवाई ना देना शुरू नहीं की हूँ। मुझे अच्छा ही नहीं लगता दवाई देना ये सब, और प्रेफर करती हूँ कि बाम लगा लूँ, सर दबा दूँ, थोड़ा सा उन लोगों को बोलूँ कि रेस्ट करो तो हेडेक मतलब ठीक हो जाना चाहिए। तो वही है, और इसीलिए मैं जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट भी बना रही हूँ कि हो सकता है कि खाली पेट की वजह से भी हो जाता है हेडेक, तो पता नहीं कभी-कभी बच्चे रात में अच्छे से खाना भी नहीं खाते ना, तो इस टाइप का इलाज मैं सबसे पहले प्रेफर करती हूँ करना, और उसके बाद अगर नहीं ठीक हुआ तब तो लास्ट में तो दवाई ही रहता है, लेकिन मैं पहले यही सब ट्राई करती हूँ बच्चे लोगों को देना। तो इधर नूडल्स बन चुका है, थोड़ा सा मैं किचन टाइडी अप कर दूँगी, और आयरन की कढ़ाई में मैं नूडल्स बनाई हूँ तो इसको सबसे पहले मैं शिफ्ट कर दूँगी दूसरे बाउल में, और जाके चेक करूँगी कि अनुषा उठी है कि नहीं।
तो जब तक अनुषा आएगी ना नाश्ता करने के लिए, तब तक मैं थोड़े बहुत और काम भी निपटा लूँगी इधर। क्योंकि हम लोग को तो काम की कमी रहती ही नहीं है। आज कपड़ा भी लगाना है तो सोच रही हूँ वो पहले लगा देती हूँ और उसके बाद जब अनुषा आएगी तो साथ में ही खाना मतलब ब्रेकफास्ट कर लेंगे। और इधर जो मेरा वॉशिंग मशीन रखा है ना, उसके बगल में ही आप देख सकते हैं इतनी बड़ी सी विंडो है। तो यहाँ से ना पूरा बारिश के मौसम में इतना गंदा हो जाता है ये वॉशिंग मशीन वॉशिंग मशीन और ये डिश वॉशर का ऊपर भी। तो इसको डेली ही मुझे वाइप करना पड़ता है। तो वॉशिंग मशीन लगाने के बाद ना अब मैं यहाँ पर कर लूँगी नाश्ता। तो इधर हमारा नाश्ता हो गया है और अब मैं आ गई हूँ चाय बनाने के लिए। तो थोड़ा ना आज हल्का हल्का ठंडा भी है तो एकदम कड़क वाली चाय पीने की मन कर मन कर रहा है, अदरक वाली। तो वही उसी टाइप की मैं बन, चाय बनाने के लिए आ गई हूँ। तो यहाँ पर मैं पैरेलली ना ये जो मेरा किचन टॉवल है वो काफ़ी इकट्ठा हो गया है तो उसको भी मैं गर्म पानी और सर्फ में भिगा कर रख दूँगी। और मेरा जो चाय है ना वो खौलता बहुत है मतलब एकदम कड़क चाय हम लोग पीते हैं। तो इसीलिए उस टाइम को मैं अच्छे से यूटिलाइज़ करती हूँ। जैसे ये धुले हुए बर्तन है, इसको मैं जगह पर रख दूँगी। कभी स्लैब साफ़ नहीं है तो उसी टाइम पे मैं वो भी प्रेफर करती हूँ कर देना। तो थोड़े मोड़े बर्तन हैं तो उसको भी मैं साइड बाय साइड धो देती हूँ। तो मतलब किचन में ही रह कर ना मैं जितना काम समेट सकूँ ना ट्राई करती हूँ समेट लूँ। तो इधर चाय भी मेरी रेडी हो गई है तो चलिए मैं चाय पीकर फिर मिलती हूँ। और अभी चाय भी हो चुका है, हमारा नाश्ता भी हो चुका है और अब आता है किचन टाइडी अप करने का टाइम। तो वैसे तो मैं कुछ भी चीज़ बनाती रहती हूँ ना तो किचन को उसी समय मैं टाइडी अप करती रहती हूँ, लेकिन कभी-कभी होता है ना नहीं हो पाता है, थोड़ा सा बचा ही हुआ था तो मैं चल मैं सोची चलो कर लेते हैं। और घर पे अगर सब कोई हमेशा पूरे टाइम रहते हैं ना तो आपका ना मतलब अपने हिसाब से काम आप नहीं कर पाते हो, क्योंकि दूसरे लोगों के हिसाब से भी आपको करना पड़ता है। कभी कोई कुछ मांग रहा है, कभी कोई कुछ मांग रहा है, तो उसमें ना लेट हो ही जाता है। और किचन साफ़ करने के बाद ना ये जो किचन टॉवल है ना ये आ, मतलब ठंडा हो चुका है, तो इसको भी मैं अच्छे से रिंस कर लूँगी दो तीन बार।
और जितना भी डस्टिंग वाला मेरा कपड़ा है ना, जिससे मैं डस्ट करती हूँ नहीं तो किचन स्लैब को वाइप करती हूँ, उसको ना मैं इसी सर्फ वाले पानी में ना एक बार और डालकर गर्म कर दूँगी। किचन टॉवल मेरा और ये सब जो डस्टिंग का जो कपड़े हैं ना, सबको मैं अलग अलग ही वॉश करती हूँ, लेकिन प्रोसेस सेम है, इसी टाइप से मैं धोती हूँ और अच्छे से क्लीन हो जाता है। और इधर ना मेरे कपड़े भी धुल चुके थे तो इसको भी अब मैं डाल दूँगी। तो चलिए अब इधर किचन में आकर देखते हैं। तो देखिए इधर माइक्रोफाइबर क्लॉथ है ना, तो इसको पानी गर्म कर रही हूँ, तो बॉयल आ चुका है। अब इसको मैं एक घंटे तक ऐसे छोड़ दूँगी, गैस को करते हैं बंद। और चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ और मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट व्लॉग में।